Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम दो अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। पहला अपडेट NEET 22 counselling schedule के बारे में है और दूसरा अपडेट उत्तर प्रदेश स्टेट की करेक्शन विंडो के बारे में है। तो सबसे पहले हम MCC के नोटिस के बारे में बात कर लेते हैं जो counseling टाइम शेड्यूल के बारे में है। MCC ने all india quota और स्टेट counseling का जो शेड्यूल जारी किया था उसको सुप्रीम कोर्ट ने अप्रूव किया है और MCC ने सभी स्टेट्स को इन्फॉर्म किया है कि वो इसी टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग अपने स्टेट की MBBS BDS की counseling कंडक्ट करें ताकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की पालना हो सके। शेड्यूल वही है जो MCC ने पहले जारी किया था। वो शेड्यूल मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूं। first round की counseling MCC की 11 अक्टूबर 22 से 20 अक्टूबर 22 तक कंप्लीट हो जाएगी और स्टेट की 17 अक्टूबर से लेकर 28 अक्टूबर 22 तक कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 28 अक्टूबर MCC की रहेगी और स्टेट की 4 नवंबर 22 रहेगी। हालांकि first round का जो शेड्यूल है कुछ स्टेट का लेट जारी हुआ है तो उनका 4 नवंबर के बाद में भी लास्ट डेट है, लेकिन second नवंबर में ये सही हो सकता है, सॉरी second राउंड में ये सही हो सकता है। second round counseling MCC का second नवंबर से लेके 10 नवंबर तक है और रिपोर्टिंग लास्ट 18 नवंबर 22 तक है। स्टेट का 7 से 18 नवंबर है और लास्ट रिपोर्टिंग डेट 21 नवंबर 22 है। इसी प्रकार mop up का MCC का 23 से 1 दिसंबर है और ज्वाइनिंग 10 दिसंबर तक है। स्टेट का 6 से 12 दिसंबर है और ज्वाइनिंग 16 दिसंबर 22 है। स्ट्रे MCC का 12 से लेके 14 तक है और स्टेट अपने हिसाब से इसको कंडक्ट कर सकते हैं। जो क्लासें ओपन होने की डेट है वो 15 नवंबर 22 है और लास्ट डेट रहेगी admission की वो 20 दिसंबर 22 रहेगी। तो ये शेड्यूल है स्टेट और MCC दोनों का। दूसरा अपडेट उत्तर प्रदेश स्टेट के करेक्शन विंडो के बारे में है। जैसा कि आपको पता है उत्तर प्रदेश के अभी registration चल रहे हैं और इनकी लास्ट डेट registration की 28 अक्टूबर 22 है और सिक्योरिटी पेमेंट की डेट 30 अक्टूबर 22 है। अब जिन कैंडिडेट्स के डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते समय मिस्टेक्स हो गई है, जैसे कि जो उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट हैं उनको ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है, जो क्वालिफाइंग एग्जाम होती है वो ट्वेल्थ होती है, तो ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होती है, तो उसकी जगह अगर किसी ने नीट का स्कोर कार्ड अपलोड कर दिया या कोई अन्य डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिया तो वो करेक्शन कर सकते हैं। इसके अलावा जो उत्तर प्रदेश के अलावा जो बाकी कैंडिडेट्स हैं उनको उनका डोमिसाइल सर्टिफिकेट या जिन पे एड्रेस लिखा हो वो प्रूफ यहाँ अपलोड करना होता है।
जो डोमिसाइल और ट्वेल्थ की मार्कशीट ये UP के अदर स्टेट कैंडिडेट को करना होगा और UP स्टेट को ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। तो अगर किसी कैंडिडेट ने ये मिस्टेक कर दी इनमें अपलोड करने में, तो registration की जो लास्ट डेट है 28, उसके बाद में करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा। ये 29 अक्टूबर दोपहर एक बजे से लेकर 30 अक्टूबर 22 को दोपहर एक बजे तक ये करेक्शन विंडो ओपन होगा। तो जिस कैंडिडेट ने अगर ये डॉक्यूमेंट्स गलत अपलोड कर दिए तो इस करेक्शन विंडो के दौरान, ये अपलोड करने के लिए ही करेक्शन विंडो ओपन किया जाएगा, तो इसके दौरान वो करेक्ट कर सकते हैं, इन सर्टिफिकेट्स को सही सर्टिफिकेट्स अपलोड कर सकते हैं। क्योंकि इस बार जो UP में डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है वो ऑनलाइन ही होगा, उसमें ट्वेल्थ की मार्कशीट और जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं उनके लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट ही इसमें ऑनलाइन वेरीफाई किया जाएगा। और result आने के बाद में नोडल सेंटर पर जो बाकी डॉक्यूमेंट्स हैं वो वहाँ चेक होंगे, admission फॉर्मेलिटी सारी नोडल सेंटर पर होगी। ये इस प्रकार का अभी तक का UP का रूल्स रेगुलेशन और शेड्यूल है। जैसे जैसे बाकी स्टेट्स का भी पता लगेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें ताकि हर एक counseling अपडेट आपको मिल सके। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।